हेलो दोस्तों, myself dr sunil tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon and director jaipur doorbeen hospital. दोस्तों, सबसे पहले Doctors Day पे आप सभी को बहुत बहुत बधाइयाँ। दोस्तों, इस Doctors Day पे हम आज बहुत सारी बात करेंगे, हम हमारी फीलिंग शेयर करेंगे और एक डॉक्टर्स की क्या-क्या रेस्पॉन्सिबिलिटी होती हैं और एक डॉक्टर के लिए हमारी सोसाइटी की क्या-क्या कुछ कटु अनुभव भी हम शेयर करेंगे दोस्तों। लेकिन सबसे पहले हमें ये जानना है कि ये Doctors Day क्यों मनाया जाता है, क्या ये जो है वो पार्टिकुलरली डे है जब हम Doctors Day मनाते हैं। ये जो Doctors Day मनाया जाता है, ये मनाया जाता है दोस्तों जो डॉक्टर वी सी रॉय हैं, वी सी रॉय की मेमोरी में उनका जो डॉक्टर वी सी रॉय का जो बर्थडे है वो है फर्स्ट ऑफ जुलाई 1882। दोस्तों, संयोग की बात है कि डॉक्टर बी सी रॉय जो हैं वो एक फ्रीडम फाइटर भी थे, वो एक यानी जो पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री भी थे एंड उनका जो है फर्स्ट ऑफ जुलाई 1962 को सेम डे उनका जो है वो निधन यानी डेथ हुआ था। सो उनकी जो मेमोरी है उसी मेमोरी में उन्हीं को जो है उनके जो वर्क था उसके लिए ये Doctors Day जो डॉक्टर्स का जो है वो उनको जो हमें सम्मान देने के लिए गवर्नमेंट ने जो है करीब 1991 से ये फर्स्ट ऑफ जुलाई जो है वो Doctors Day के रूप में पूरे कंट्री में मनाया जाता है। डॉक्टर बी सी रॉय थे, उनको करीब 1961 में जो भारत रत्न की उपाधि से भी नवाजा गया था। सो उनकी याद में हर फर्स्ट ऑफ जुलाई को डॉक्टर्स को सम्मान देने के लिए गवर्नमेंट ने जो है वो ये फर्स्ट ऑफ जुलाई को Doctors Day मनाया जाता है। दोस्तों, यूँ तो डॉक्टर एक बहुत साधारण शब्द है, लेकिन इसके पीछे बहुत एक गहन दोस्तों एक बात है कि एक ओनली एक ये डॉक्टर एक प्रोफेशन है जिसमें दोस्तों डॉक्टर को भगवान का दर्जा दिया गया है। दोस्तों, अगर किसी को भगवान का दर्जा दे दिया जाता है तो वो एक बहुत बड़ी उपाधि होती है और उस डॉक्टर के लिए भी एक भगवान के बराबर जिम्मेदारी बन जाती है। भगवान तो दोस्तों एक इंसान नहीं बन सकता, लेकिन अगर किसी को उसको भगवान का दर्जा दिया जाता है तो उसकी खुद की भी बहुत सारी जिम्मेदारियां होती हैं। भगवान का दर्जा क्यों दिया गया है? वो इसलिए दिया गया है दोस्तों कि जब इंसान इस संसार में आता है, जब माँ के पेट से, गर्भ से जब बच्चा जन्मता है दोस्तों, वो भी एक समय होता है जब वो पहली बार डॉक्टर के हाथों में आता है। दोस्तों, जब एक इंसान इस दुनिया को छोड़ के जाता है, जब उसका अंत समय होता है, दोस्तों वो भी एक DOCTOR ही होता है, उसी के हाथों में वो जो है उसका अंतिम समय निकलता है। इस मीनवाइल दोस्तों जन्म और इस मृत्यु के बीच में भी वो बहुत बार जो है, शायद ऐसा कोई इंसान नहीं है इस दुनिया में जो DOCTOR से संपर्क में नहीं आता, और वो DOCTOR इस शारीरिक शरीर, इस काया को ज़िंदा रखने के लिए, स्वस्थ रखने के लिए वो अपना भरसक प्रयास करता है, इसलिए उसको भगवान का दर्जा दिया गया है। सो दोस्तों ये तो बात हुई कि ये Doctors Day क्यों मना दिया, क्यों मनाया जाता है, क्यों उसको एक भगवान का दर्जा दिया जाता है। बट दोस्तों अगर मैं मेरी बात करूं, सो, आ, मैं बड़े एक नॉर्मल एक जिसको बोलते हैं ग्रामीण परिवेश से हूँ, और जो मेरे पिताजी थे उनको बड़ा एक सपना था कि मैं एक बड़ा होके मेरा बेटा एक DOCTOR बने। आ, मेरी खुद की इच्छा ये थी कि मैं आईएएस बनूँ, सिविल सर्विस में जाऊँ, लेकिन because when I was in the tenth class my father was no more, पिताजी नहीं रहे, तो हमारे मेरे दिमाग में ये थी कि नहीं, उनकी इच्छा पूरी करने के लिए मुझे DOCTOR बनना है। दोस्तों DOCTOR बनने के बाद के अंदर एक बहुत लंबी जर्नी की आदमी को एमबीबीएस करनी होती है। एमबीबीएस के बाद उसको उसका पोस्ट ग्रेजुएशन एमएस एमडी करना होता है, उसके बाद उसका सुपर स्पेशलाइजेशन करना होता है, डीएम करना होता है, एमसीएच करना होता है। और जैसे मैंने बाहर से मैं अमेरिका गया, अलेक्जेंड्रिया गया, मेरे फील्ड में मैंने मास्टरी हासिल की। ये एक बहुत दोस्तों लंबा समय DOCTOR बनने के लिए लगता है। बट DOCTOR बनने के बाद में बहुत सारी हमारे पे जिम्मेदारियाँ आ जाती हैं और आ, कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें हैं दोस्तों जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ, जो हमने देखी हैं, जिसको कहते हैं कि एक जॉब का जो DOCTOR को जो, जो हमारे जॉब का जो एक बहुत बार सेटिस्फेक्शन मिलता है दोस्तों, बहुत बार ओपीडी के अंदर हमारे से जो है वो चार चार तीन तीन गुना उम्र के जो लोग आते हैं और जब उनको ट्रीटमेंट लिखा जाता है, पेशेंट खुश होता है, पेशेंट को अच्छा लगता है, एंड पेशेंट को उसका जो, जो उसका कष्ट होता है जब वो ठीक होता है, बहुत बार वो कहता है DOCTOR साहब आपकी वजह से मैं बच गया, एंड वो जो हमारे पिताजी या माताजी की उम्र का बहुत बार वो हमारे पाँव छूता है। तो दोस्तों ये एक जॉब सेटिस्फैक्शन लगता है कि हमने किसी के लिए कुछ किया। दोस्तों बहुत बुरा समय अभी आया था, आप सबने देखा है कोविड का टाइम जो है, महामारी आई थी पूरी दुनिया में। सो उसके भी मैं कुछ आपको शेयर करना चाहूँगा, क्योंकि मेरा जो हॉस्पिटल है 50 बेडेड एक हॉस्पिटल है, बट वहाँ पे कोई फिजिशियन या ऐसी सुविधा नहीं थी, पर गवर्नमेंट ने हमारा हॉस्पिटल क्योंकि 50 बेड का है इसलिए कोविड के पोर्टल पे डाल दिया था।
दोस्तों, जब पोर्टल पे डाल दिया उस टाइम पे पूरे दुनिया में, जैसे भारत में भी क्या है बेड्स की मारामारी मची हुई थी, राजस्थान में भी स्पेशली jaipur से। सो विद इन वन आवर्स पूरे हॉस्पिटल्स के अंदर कोविड के पेशेंट आ गए। मैं ये समझ नहीं पा रहा था कि कैसे मैनेज किया जाए, क्या किया जाए। मेरे भी बहुत छोटे छोटे दो बच्चे हैं। सो, बहुत मुश्किल से हमने मैनेज किया, दोनों बच्चों को कहीं शिफ्ट किया। एंड जब उस स्थिति को हमने देखा, जिसको कहते हैं कि DOCTOR को क्यों भगवान बोला जाता है, दोस्तों एक मेरे एक बुज़ुर्ग को उसके घर वाले एडमिट करा के गए और एडमिट कराने के बाद में थोड़ी देर बाद जो है वो वहाँ से चले गए। एंड दे कॉल टेलीफोनिकली कि DOCTOR साहब आप इसको देख लो। मैंने उनको बोला कि भाई आप एटलीस्ट पेशेंट को शाम सुबह तो देख लो। तो उनकी जो मदर है, जो उसकी जो वाइफ है, वो बोलती हैं कि DOCTOR साहब ये तो सीरियस हैं, लेकिन मेरा जो बेटा है, मैं मेरे बेटे को नहीं खोना चाहती, जो भी है वो आप ही इनको देखिए। एंड वो दो दिन बाद उन बुज़ुर्ग की जो है वो डेथ हो गई। एंड मीनवाइल जब उनकी डेथ हुई, मैंने उनको बोला कि आप अपनी जो है ये बॉडी तो आप एटलीस्ट लेके जाइए। तो वो कहते हैं कि DOCTOR साहब we will pay, हम जो भी उसका होगा हम ये आप ही इनका फ्यूनेरियल करा दीजिए कि मैं मेरे बेटे को नहीं खोना चाहती। सो दोस्तों, ऐसी जो चीज़ है, जब आ, वो उसकी जो मदर है, उसके जो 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 बेटा जो जिसके फादर हैं, वो भी उस पेशेंट को हाथ नहीं लगाना चाहते, उस बॉडी को हाथ नहीं लगाना चाहते। क्यों? क्योंकि मृत्यु से डर लगता है। दोस्तों, एक DOCTOR के लिए एक जन्म और एक मृत्यु, वो क्योंकि वो रोज़ इन सब चीज़ों को देखता है, उसके लिए ये बड़ी बात नहीं है, लेकिन उसकी भी अपनी ज़िंदगी होती है। उस पेशेंट्स को मैंने जो है वो डेड बॉडी को पैक किया, सारा काम किया, बट ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जब जो है लोग अपनों से मिलने से भी कतराते थे। उस टाइम पे वो DOCTOR ही था जो उस पेशेंट्स को देखा, उसको राउंड लिया, उसको टच भी किया। एंड बहुत सारे हमारे जो साथी लोग थे वो उस कोविड टाइम के अंदर जो है उनकी भी जो है वो डेथ हो गई एंड वो नहीं बच पाए पेशेंट्स को देखते देखते। सो दोस्तों, ये जो एक प्रोफेशन है, इस मेडिकल प्रोफेशन में दोनों चीज़ों का एक्सट्रीम है। DOCTORS को भगवान मानते हैं, बहुत सारा रेस्पेक्ट भी देते हैं, but on the other hand अगर आपने किसी को भगवान बना दिया, बट उस भगवान की भी अपनी समस्याएं हैं। फॉर एग्जांपल, लास्ट ईयर मेरी बच्ची का बर्थडे था। बर्थडे के दिन समहाउ मेरे कोई सर्जिकल केसेस थे एंड मेरे को पाँच छः बजे तक फ्री होना था, सात बजे या छः बजे बच्चे के साथ जाना होता था। मैं समहाउ साढ़े दस बजे तक उस केस में जूझता रहा। मेरे को बहुत अंदर से ग्लानि फील हो रही थी कि आज कम से कम मेरे बच्चे का बर्थडे है, मेरे को टाइम पे जाना चाहिए। एंड जब मैं साढ़े दस ग्यारह बजे जब वहाँ पे पहुँचा, जब वो अपने फ्रेंड्स के साथ बर्थडे मना रही थी, तो मेरी बेटी बोलती है कि मेरे को पापा कभी भी DOCTOR नहीं बनना, जिसके लिए अपने बेटी के लिए भी टाइम नहीं हूँ।
सो दोस्तों, ये परिस्थितियाँ जिसको हम भगवान बोलते हैं उसके लिए भी बहुत बहुत भारी होती हैं। बहुत बार पेशेंट आता है, पेशेंट कहता है डॉक्टर साहब आप बचा लो, आप ही भगवान हो। दोस्तों, ये जो DOCTOR है ये किसी भी बीमारी को मॉडिफाई कर सकता है, उसको उसके हाथ में कोई जन्म, उसके हाथ में किसी मृत्यु को बचाना नहीं है। अगर DOCTOR के हाथ में अगर सब कुछ ऐसा है तो वो अपने पेरेंट्स या अपने घर वालों को तो कभी मरने ही नहीं देता। सो दोस्तों, बात यह है कि जितनी DOCTOR की रेस्पॉन्सिबिलिटी और ज़िम्मेदारी है दोस्तों, उतनी ही हमारे समाज, हमारे पॉलिटिक्स, हमारे सब, हमारी उस DOCTOR के लिए भी होती है। जो आज की जो प्रैक्टिस है दोस्तों, उसमें ये देखने को मिलता है कि हमारे पेशेंट्स में धैर्य बहुत कम है, बहुत जल्दी वो गुस्सा हो जाते हैं, नाराज़ हो जाते हैं। दोस्तों, किसी आदमी की मृत्यु घर पे हो जाए कोई कुछ नहीं बोलेगा, किसी आदमी की मृत्यु DOCTOR के अंडर में हॉस्पिटल में हो जाए तो वहाँ तोड़ फोड़ होती है, DOCTOR को पीटने लग जाते हैं। दोस्तों, ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर किसी को हम भगवान का दर्जा देते हैं तो उस भगवान की भी अपनी समस्याएं होती हैं, ठीक है ना। सब कुछ उस DOCTOR के हाथ में नहीं है। हम मंदिर में जाते हैं, एक आस्था लेके जाते हैं भगवान के पास। जो आस्था लेके जाता है उसका कार्य पूर्ण होता है। सो दोस्तों, ऐसे ही अगर आपको किसी DOCTOR में आस्था ही नहीं है तो उसका ट्रीटमेंट भी आपको नहीं लागू होगा। आपको उसकी आस्था है। बहुत बार दोस्तों ऐसा होता है कि मेरे पास ऐसे पेशेंट्स आते हैं, DOCTOR साहब आपने दवाई लिखी और मेरे को बिल्कुल मैं तीन दिन में टकाटक मस्त हो गया। दोस्तों, वो दवा वो पहले भी ले रहा था, बट उसकी आस्था है और वो ठीक हो गया। हमें भी बहुत अच्छा लगता है। इसलिए दोस्तों, एक डेडिकेशन, एक आस्था होनी चाहिए हमारी उस DOCTOR के लिए, उसके प्रोफेशन के लिए। बहुत बार ऐसे पेशेंट आते हैं, लेप्रोसी, एच आई वी, ट्यूबरक्लोसिस, जिनको नॉर्मल आदमी टच भी नहीं करता। ये वो DOCTOR ही है जो दोस्तों बेड बेड में जो है पोटी भी कर दिया पेशेंट ने, ब्लीडिंग हो रही है, इतना सीवियर इन्फेक्शन है। बहुत बार गैंग्रीन के पेशेंट आते हैं, ये DOCTOR ही तो है जो उन पेशेंट्स को बचाता है। ये DOCTOR ही है दोस्तों जो उन पेशेंट्स को बचाता है। सो दोस्तों, ये जो प्रोफेशन है, जो DOCTORS DAY है, आज हमें DOCTORS को ये शपथ लेनी चाहिए कि मेरे को हर प्रायोरिटी में मेरा पेशेंट, मेरा घर वाला भी बाद में, उसकी जान बचाना आपका प्राइमरी अधिकार है, आपकी ड्यूटी है। मेरे को मेरे पेशेंट्स के लिए कुछ भी करना पड़े, DOCTOR के लिए कोई दुश्मन नहीं है, DOCTORS के लिए कोई वो कैसा भी टेररिस्ट हो, कुछ भी हो, वो आपको जो है वो DOCTOR सबके लिए बराबर है। दूसरा, ये हमें शपथ लेनी है हमारे समाज को कि दोस्तों हमें उतनी ही श्रद्धा जितनी अगर हमने भगवान का दर्जा दिया है तो उतनी ही श्रद्धा से हम जो है DOCTOR का रेस्पेक्ट करें और आने वाले समाज को, आने वाले बच्चों को ये मैसेज दें कि हाँ ये प्रोफेशन अच्छा है, नोबल प्रोफेशन है। हर आदमी, हर पेरेंट्स, हर लड़की ये चाहती है कि मेरा हस्बैंड DOCTOR हो। लेकिन दूसरे एंड पे क्या है कि जो ऐसे वाक़या होते हैं जब लोगों को लगता है कि DOCTOR नहीं बनना चाहिए। बट दोस्तों, मेडिकल जो प्रोफेशन है, जो DOCTOR है, बहुत नोबल प्रोफेशन है। अगर आपने डेडिकेटेड किसी की सेवा की है तो भगवान भी आपकी मदद करता है। दोस्तों, जब हम सर्जरी करते हैं, जब हम सर्जरी करते हैं, बहुत बार ये शरीर की आंतरिक संरचना इतनी जटिल होती है कि हमें खुद को भी ये पता नहीं लगता कि इसको कैसे मैनेज किया जाए। दोस्तों, उस टाइम पे एक वन टू वन रिलेशन चलता है कि मैं और मेरा भगवान, वो मेरा भगवान जो मेरी मदद करता है, मेरे को मार्ग दिखाता है, मेरे को दृष्टि दिखाता है कि इस ऑपरेशन को कैसे करना है। सो दोस्तों, DOCTOR के सामने भी बहुत बार विकट परिस्थितियाँ होती हैं। बहुत बार सर ऐसे पेशेंट्स आते हैं जिसके कैंसर की रिपोर्ट पॉजिटिव आ गई, तो DOCTOR को कैसे बताना है उस पेशेंट्स को, उस पर क्या गुजरेगी, ये सारी फीलिंग लेके और वो DOCTOR उस पेशेंट को बताता है कि, लेकिन उसके लिए एक DOCTOR का काबिलियत, उसकी स्किल, उसका बोलने का, ये सब चीज़ें काम में आती हैं। लेकिन साथ में हम पेशेंट्स को भी धैर्य रखना चाहिए, DOCTOR का सम्मान करना चाहिए और अपने बच्चों में अच्छे संस्कार डालने चाहिए कि DOCTOR बने तो भी वो जो हमारे ज़मीन के जो मार्मिक मूल्य हैं उनको कभी नहीं भूले। सो दोस्तों, एक बार फिर इस Doctors Day पे आप सभी का तहे दिल से जो है वो आपको बहुत बहुत जो है वो धन्यवाद। और इस DOCTOR Day पे दोबारा आज एक शपथ लेते हैं कि हम DOCTORS का सम्मान करेंगे एंड DOCTORS भी ये शपथ लेते हैं कि जो है वो अच्छे से हम हमारे पेशेंट्स के लिए जी जान से प्रयास करेंगे। Thank you.